तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं अडानी पावर एलटीडी के बारे में। और गाइस देखा जाए तो स्टॉक में एक बड़ा स्पाइक आ सकता है और कल के दिन बिल्कुल आपको रेडी रहना है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि कल स्टॉक में एक धमाका हो सकता है। अडानी पावर बिल्कुल धमाके के लिए तैयार है गाइस। ऑलरेडी ये स्टॉक अच्छी रैली में दिखाई दे रहा है और अच्छा परफॉर्म कर रहा है और कल के दिन इसमें एक बड़ा स्पाइक हमें देखने को मिल सकता है। बस हमें रेडी रहना है, हमें उसे वॉच करना है और जो मैं लेवल्स दे रहा हूँ उन्हें एक ध्यान से आपको देखना है, समझना है, परखना है और फिर आप बिल्कुल अपनी वॉच लिस्ट में अडानी पावर को रख सकते हो। और अगर आप इंट्राडे करना चाहते हो तो इंट्राडे के लिए भी अच्छे लेवल्स है और हो सकता है अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से ख़रीदना चाहते हो तो उसके हिसाब से भी हमें अच्छे लेवल्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखो और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस हम बात कर रहे हैं अडानी पावर एलटीडी के बारे में और यहाँ पर इसका जो क्लोजिंग दी है, अडानी पावर एलटीडी ने जो क्लोजिंग दी है फ्राइडे के दिन एक सौ आठ रुपये साठ पैसे पे क्लोजिंग दी है और देखा जाए ज़ीरो पॉइंट पचास पैसे तक स्टॉक बढ़ा है ज़ीरो पॉइंट फोर्टी सिक्स परसेंट के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखें चार्ट को, चार्ट एनालिसिस अगर किया जाए तो काफ़ी काफ़ी कॉम्प्लेक्स, ज़्यादा कहीं कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, एकदम ईजी है, सीधा सा लॉजिक है। लॉजिक क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया था, यहाँ से एक बड़ा स्पाइक लगाया था और यहाँ पर इसे रिजेक्शन मिला था। एक रिजेक्शन के बाद, स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन के बाद ये स्टॉक यहाँ पर आया था। यहाँ पे आने के बाद ये ऊपर जा रहा है, यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा है। किस लेवल पे? इस लेवल पे सपोर्ट ले सकता है। तो इस लेवल पे इसने बिल्कुल यहाँ पर सपोर्ट ले लिया है गाइस। अगर ध्यान से अगर आप देखो तो जो ए लेवल है इस लेवल पे इसने सपोर्ट ले लिया है। अब सपोर्ट तो ले लिया है बट यहाँ से सीधा ऊपर की ओर जाएगा और यहाँ से जो टारगेट्स हमारे रहने वाले हैं, जो टारगेट्स हमारे रहने वाले हैं 135 के समथिंग का जो हमारा टारगेट है लॉन्ग टर्म के हिसाब से और रहने वाले आने वाले एक या दो महीनों के लिए मैं दे रहा हूँ। और जो शॉर्ट टर्म के हिसाब से कल के लिए तो टारगेट है हमारा 115 120 तक तो ये ईजिली जा सकता है। सो गाइस अडानी पावर में एक सीधा सा लॉजिक था जो हमने डिस्कस किया है और आगे इसमें अच्छे खासे प्रॉफिट आप गेन कर सकते हो अगर आप इस पर अच्छे से वॉच करते हो, अच्छे से देखते हो तो। सो गाइस अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अडानी ने क्या कुछ रिटर्न्स दिए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सिमिलर ये स्टॉक चल रहा था बट यहाँ पर जो उसने स्पाइक दिया काफ़ी अच्छा था, देखने लायक था। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर स्टॉक कितना बढ़ा है, एक सौ चार रुपये पैंसठ पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है फोर पॉइंट फोर्टी सेवन परसेंट के हिसाब से। अब देखें तो यहाँ पर क्या कुछ स्टॉक में हुआ है।
सो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहाँ पर स्टॉक ओपन हुआ, तो स्टॉक ओपन हुआ एक सौ नौ रुपये बीस पैसे के प्राइस पे, एक सौ दस रुपये सत्तर पैसे का हाई भी लगाया था स्टॉक ने। लो की अगर बात की जाए एक सौ सात रुपये का लो भी स्टॉक ने लगाया है। और गाइस अब बात करते हैं मार्केट कैप की। मार्केट कैप अगर देखा जाए forty one point ninety one thousand crore के आसपास का स्टॉक का मार्केट कैप है। इस मार्केट कैप के हिसाब से तो इजीली लग जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक है। उसे लॉन्ग टर्म के हिसाब से ऐसे ही स्टॉक हमें चाहिए जो 200 150 के अंडर अंडर हमें मिल जाए। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो फिफ्टी टू वीक्स का हाई और क्या कुछ लो है। तो एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखा जाए जो इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई है एक सौ छियासठ रुपये नब्बे पैसे, हमें लॉन्ग टर्म के हिसाब से यही टारगेट रखना चाहिए और बिल्कुल इस इसे तो ये ब्रेक करने वाला है आने वाले टाइम में। सो गाइस अब देखते हैं लो के बारे में। तो यहाँ पर thirty five point seventy five rupees का लो भी स्टॉक में देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं रेजिस्टेंस लेवल, सपोर्ट लेवल। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल को डिस्कस कर लेते हैं। रेजिस्टेंस लेवल को अगर देखा जाए एक सौ दस रुपये तिरतालीस पैसे के आसपास का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर दिख जाएगा। और गाइस वही अगर देखा जाए यहाँ पर सेकंड रेजिस्टेंस लेवल के बारे में एक सौ बारह रुपये बयालीस पैसे का है और जो थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है वो है एक सौ चौदह रुपये तेरह पैसे के आसपास का। अब बात करते हैं यहाँ पर सपोर्ट लेवल्स की। सपोर्ट लेवल्स अगर देखे जाए, फर्स्ट सपोर्ट लेवल हमारा है एक सौ छः रुपये तिहत्तर पैसे, सेकंड सपोर्ट लेवल है एक सौ पाँच रुपये जीरो दो पैसे और जो थर्ड सपोर्ट लेवल है एक सौ तीन रुपये जीरो तीन पैसे के आसपास का दिख जाएगा। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पर क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस है, तो वो भी देख लेते हैं। तो प्राइस परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो 2.89% के आसपास का first price performance one week का दिख जाएगा और जो वन मंथ का है 6.69% है। थ्री मंथ्स थ्री मंथ्स का देखा जाए 27.59%, वन ईयर का अगर ईयर एंड हाफ का अगर देखें one seven one hundred and seventeen point seventy seven percent है। वन ईयर का अगर देखें two hundred and two hundred point और एटी थ्री परसेंट है। और गाइस वही अगर थ्री इयर्स का देखें तो थ्री इयर्स का भी यहाँ पर आप देख सकते हो one hundred and twenty five point twenty three percent के आसपास दिख जाएगा। अब गाइस बात करते हैं क्या कुछ इसमें ट्रेड वैल्यू और क्या कुछ कॉम्पिटेंट डिलीवरी रहा है। तो दोनों ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है। जो वॉल्यूम्स होता है स्टॉक में हमें बता देता है कि क्या कुछ स्टॉक में हुआ है। अगर पास्ट का स्टॉक में एक दिन का दो दिन का देखें तो यहाँ पर हम देखेंगे फ्राइडे के दिन। फ्राइडे के दिन का अगर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो वन करोड़ के समथिंग का जो यहाँ पर ट्रेड वैल्यू रहा है और 88 लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। यस्टरडे की अगर बात की, यस्टरडे में भी 97 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 79 74 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन वीक का एवरेज अगर देखें तो 65 लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और 30 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रहा है। वन वीक का एवरेज अगर वन मंथ का एवरेज अगर देखें तो वन करोड़ के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी वन करोड़ यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी है वो है 56 लाख के समथिंग की। तो गाइस यहाँ पर जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी वॉल्यूम्स जो यहाँ पर trade value volumes combinant delivery जो था हमने डिस्कस कर लिया। अब बात करेंगे कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से भी आंकड़े यहाँ पर काफ़ी सही हमें देखने को मिल रहे हैं।
कम्युनिटी से सेंटिमेंट्स के हिसाब से जो लोग हैं वो बिल्कुल पॉजिटिव है अडानी पावर को लेके, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो 85 परसेंट जो लोग हैं यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं। लॉन्ग टर्म के हिसाब से बाय कॉल उनकी ओर से दिया जा रहा है और जो 12 परसेंट लोग हैं उनकी ओर से यहाँ पर सेल कॉल दिया जा रहा है। और जो थ्री परसेंट लोग हैं यहाँ पर कह रहे हैं होल्ड के लिए, होल्ड रखने के लिए कहा जा रहा है उनकी ओर से। तो यहाँ पर तो काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें यहाँ पर भी नज़र आ रही है, क्योंकि पिचासी परसेंट लोग जो बाय करने के लिए कह रहे हैं तो काफ़ी पॉजिटिव और सिर्फ बारह प्रतिशत लोग हैं जो सेल करने के लिए कह रहे हैं। बट मेरा भी मानना यही है गाइस, एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से खरीदना चाहते हो तो सही समय है और इंट्राडे के हिसाब से खरीदना चाहते हो तो बिल्कुल खरीद सकते हो। और थ्री यहाँ पर देख सकते हो थ्री परसेंट जो लोग हैं होल्ड के लिए कह रहे हैं एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो गाइस यहाँ पर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े हमने डिस्कस कर लिए हैं और कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखो तो यहाँ पर इन आंकड़ों की वजह से पता चल जाता है कि लोग स्टॉक के बारे में क्या सोच रहे हैं। तो गाइस अब बात करते हैं रेवेन्यूज़ की। रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर अच्छे बढ़े हैं। 2017 का रेवेन्यू अगर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो बाईस हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ है। 2018 का अगर देखें बीस हज़ार तीन सौ चार करोड़ है और दो का दो हज़ार उन्नीस का अगर देखें तेईस हज़ार आठ सौ चौरासी करोड़, दो हज़ार बीस का छब्बीस हज़ार चार सौ उनसठ करोड़ और दो हज़ार इक्कीस का है छब्बीस हज़ार दो सौ इक्कीस करोड़। अब बढ़ते हैं नेट प्रॉफिट की ओर। तो नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए 2017 से लेकर 2020 तक तो काफ़ी माइनस में रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए दो हज़ार सत्रह का तो यहाँ पर आप देख सकते हो 2017 का जो नेट प्रॉफिट है माइनस छः हज़ार माइनस छः हज़ार एक सौ एक सौ चौहत्तर करोड़। दो हज़ार अठारह का अगर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार तिहत्तर करोड़ के आसपास, और 2019 का अगर देखें तो माइनस नौ सौ चौरासी करोड़ और 2020 का माइनस दो हज़ार दो सौ चौहत्तर करोड़। बट वही अगर देखा जाए यहाँ पर 2021 का नेट प्रॉफिट तो पॉजिटिव है। पॉजिटिव ऐसे बारह सौ उनसत्तर करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है 2021 में। अब बात करते हैं क्या कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर देखा जाए प्रमोटर्स की होल्डिंग है seventy four point ninety seven percent के आसपास की, और वही अगर देखा जाए पब्लिक होल्डिंग 8.33 परसेंट के आसपास की होल्डिंग है पब्लिक की, और जो डीआई की होल्डिंग है वो है 5.56 परसेंट, और जो एफआई की होल्डिंग है वो है 11.14 परसेंट। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमने डिस्कस कर लिया है गाइस। एज लॉन्ग टर्म के हिसाब से खरीदारी करना हो बिल्कुल कर सकते हो। अडानी पावर एक बेस्ट स्टॉक है लॉन्ग टर्म के हिसाब से, और शॉर्ट टर्म के हिसाब से भी खरीदना चाहते हो तो बिल्कुल मैंने पैटर्न्स बता दिए। सो वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.